नमस्कार दोस्तों आप शिवी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि पिछले पांच शालों से यह देपता आपके उपर प्रशन है और आपको शंकेत दे रहे हैं जियां दोस्तों लेकिन हम आप शिवी को बता दे कि अभी तक आपको इनका भनक तक नहीं हुआ है लेकिन दोस्तों हम आपको यह बात बता दे कि अब हुआ हुआ वक्त आ गया है जब आपको अपने जुनकाल में या देवताओं का दिविश शक्तियां आपको अश्पर्श होने वाली है जियां दोस्तों आज शाम के चार बज़ कर पंदर मिट को प्रांद आप शिवी के जुनकाल में ये देवी देवता आप शिवी के जुनकाल में बड़ा ही चमतकार करने वाले हैं जिनने देख कर आपको अपने आँखों पर एकिन नहीं होगा लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को बता दे कि इनके पीछे का रहश बहुत ही गहरा है आपके पिछले कई शालों से यहाँ देव से आप बचे हैं जिया दोस्तों आपको लगता था कि हमें इस यहीं बच गये लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को बतादे कि categ Tapis अ बिल्कुल ही शाया की तरह बचले पारctions शाद ही रहता है और दोस्तों आज में आज शाम से आप शिवी के जुनकाल में इनका बड़ा चमत कार्वाले वाले हैं जिनसे दोसों आप शिभी का पूरा जीवन बदल जाएगा, आने वाला भोष बदल जाएगा。 तो दोस्वेशे में आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मेश मत केज़ेगा, क्यके दोस्तों हम आप शिवी को बता दें किया है वीडियो आपके लिए आपके जीवन के शबश्य महत्मून वीडियो होगी, जिन में दोस्तों आपके आने वाले शुप माई पलों की हम जानकारे देने वाले हैं कौन सी शनकेत आप शिवी को प्राप्त होने वाले हैं क् confiscate शुबकारे यस में आपकी जुनकाल में होने वाले हैं और दोसोर कौन सी विश्यास बातों का ध्यान रखना आपके लिए बावश्यय होंगी दोसों शवी बाते आज के इस वीडियो में विस्तारशी बात करने वाले हैं तो दोसों वीडियो को बिल्कुल ही मीशना करें और इन्हें अंतर तक ध्यान से देखे लेंगे तो दोसों हम दावे के विशाथ कैश रखते हैं या दो देविड़ाओं के अशिरबाश या आपकी जुनकाल में किसी भी चीज की कमी नहीं रहेगी कि दोसों आप शुवी की जानकारी के लिए बता दें तो दोसों आप शुवी की जुनकाल में शारे शुमशाय दूर हो जाएंगे शारे श्रंकट आपके जुनकाल से खत्म हो जाएंगे दोसों आप शुवी को बता दें कि पिछले कई शुमे से आपको बहुत शारी कारियों में तरकी मिली है बहुत शारे आपके कारियों में रुकाउटें भी खत्म हुई है जी दोसों, और दोसों कभी कबार आपको यसे गलतियां भी कर देते हैं जिनके कारण आपके जुनकाल से यह देवी दिवता रुष्ट भी हो जाते हैं जिहां दोस्तों दोस्तों आप शिवी को बता दें कि आपकी जुनकाल में कई शारे शेक कारे हैं जिन में यह देवी दिवताओं के शिरबाशी वो कारी देखते ही देखते हैं लेकिन दोस्तों कई शारे शेक कारे हैं जिन में आप कुछ गलती कर देते हैं जिन के कारण यह देवी देवता रुष्ट हो जाते ही और आपको कारियों में नुक्षान उठाना पड़ता है जिया दोसों लेकिन दोसों इसका मतलब यह नहीं कि यह देवी देवता आपके उपर प्रशन नहीं है दोसों यह देवी देवता आपके शाया बनकर शात रहता है और यह चाहता ह कि आप कोई भी गलती ना करें अपने जुनकाल में आप हमेशा शत्य की राह पर चल कर आगे बढ़ें जियन दोस्तों इसलिए आपको कई बार इसने कारियों में नुक्षान भी दिये हैं ताकि आप उनसे कुछ शेक शकें कि आपके लिए शही है और क्या गलत है जियन दोस्तों नुक्षान का मतलब है आपको शंके देते हैं जियन दोस्तों अगर आप उन शंकेतों को नजनराज कर देते हैं तो दोस्तों आपको मुश्यवतों का शामना करना पड़ता है दोस्तों आप शभी को बता दी कि आप पिछले कई शुमेशे आप अपने जुनकाल में प्रिशानियों को देख रहे हैं, प्रिशानिया आपके जुनकाल में आ रहे हैं, अपने जुनकाल में कई तरह की आप अर्चने को देख रहे हैं, मुशिवत आपके शाथ एक नएक नई नई आते ही रहती है, जितना आप मेहनत करते हैं, दोस Bon, उतना आपको फल नहीं मिल पाता है, शांची शाया दोस्तों हम आप शिबी को बचा दें के पेश mec आ अप epic之 क कमाते हैं, उतना पेश आपके पास रह नहीं पाता आते हैं, तो दोस्तों किशी और कारी में किशी और छेतर में लग जाते हैं जिनसे दोस्तों आप पेशी की बचत नहीं कर पाते हैं जिनसे दोस्तों अगर आप थोड़े बहुत मुशिल से भी पेशा को बचाते हैं तो दोस्तों बहुत पेशा किशी ने किशी बिगन बदाय में खत्म हो जाते हैं जिये दोसों हम जान दें कि आपके जूनकाल में बहुत शारी शेजातक हैं जिनको रोजगार कारवार में बहुत शारी अर्चने, मुश्यपिते और शमिश्याई देखने को मिल रही है यह दोसबों लेकिन दोसबों हम आप शेव covet को बातों की अब आपको दोबारा वक्त मिलने वाला है यह दोसबों और अब शेवल आपको कौनसी बातों का ध्यान रखना है कौन सी गलती नहीं करना है ताकि यहा देवी दिवताप शेव रुश्ट ना हो जाए दोसबों इसके दो बार आप्ष्के आपसे जो है रुष्ट न रहेफा है जो दोसूं हम जो आज खिश्व को बात बताने वाले हैं दोस्थ उन बातों को आपको अपने जुनकाल में बिल्कुल ही धालने Android अप्षके दो लिए फैल लिए जिससे आप अपने जुनकाल में तंग हो जाए जिने दोस्तों बहुती शरल और बहुती खाश उपाई बताएंगे जो कि दोस्तों आप शिबिकी जुनकाल के लिए महत्पुन है जो यहाद देवी दिवताओं को प्रिशन करेगा और आपको हमेशा शही कारी करने की ओर लेकर जाएगा जिए दोस्तों आप कभी भी अपने जुनकाल में शेक कारी नहीं करेंगे ताकि यह देवी दिवताओं रुष्ट हो जाए तो दोस्तों शारे बात विशेच है इन बातों को ध्याश देखिएगा इनसे आप अपने घर अपने परिवार को और अपने जिवन काल को बहुती बहतर दिशा में लिकर जा पाएंगे तो दोस्तों विडियो को आगे बिलकुली ध्याश दिखिएगा जेह दोस्तों आप शिवी को बिता दें कि अब शे आप शिवी की जुनकाल में राजजियों का निर्वान होने वाले हैं तो ऐस दोस्तों बात करते हैं शर्व परतम द शच्चे मन से जय मालक्ष्मी जय भुलिनाथ जरूर लिखेगा दोस्तों माता लक्ष्मी और भगवान भुलिनाथ का शिवी को प्राप्त होगा जीहां दोस्तों तो ऐस दोस्तों बात करते हैं दोस्तों आप शिवी को बता दें कि आपके जुनकाल में कई शारेशे कारण है जो कि अंजाने में आप गलती कर देते हैं और आपको नुक्षान उठाना पड़ता है दोस्तों हम जानते हैं कि आपके अपने ही लोग शत्रू बन जाते हैं जिया दोस्तों कई बार आप अपने ही लोगों शी परिशान हो जाते हैं, आपके बहुत शारी कारुबार में अर्चने आ जाते ही और उन शारी अरचनों में आपके अपने ही लोगों का हाथ होता है और दोस्तों हम आफ शिबी को बिता दें, कि या Sioumae आप अपने जिनकाल में इन ही बातों का ध्यार लगना है कि कौन से अपने बनकर जो आपके जुनकाल में शत्रु घुम रहे हैं उनसे बस आपको शमलना है जिया दोसों आप शबी को बिदा दे कि आपने पिछले जिवनकाल में पिछले श्यमेंतराल में जिसका भी आप भला किये हैं वही लोग आपके लिए बुरे शाबित हुए हैं लेकिन दोस्तों हम जानते हैं कि आपका दिल और आपका भाव बिल्कु है निसल है आपके मने में कोई छलकफट नहीं है आप साफ दिल की इंसान है और हमेशा आप लोग की भलाई के ही बारे में शुजते हैं अगर कोई इं कि और दोस्तों आप कई बार करते भी हैं जी हैं दोस्तों शादिशा दोस्तों आपको बता दे कि कई बार आपने दूसरों को खुशी देने के लिए खुद को भी गड़े में भर ले हैं और दोस्तों आगे चलकर वो इंशान आपके शात नहीं होते ही वो इंशान आपको भूल जाते हैं जिहां दोसों और आपको तब जाकर बुरा लगता है कि हमने अपने जुनकाल में जिसके लिए इतना कुछ किया इतना उनके शाहता की उनके लिए दिन और रात तक नहीं देखी जब उन्होंने जो बोला हम उनके लिए तैयार उनके लिए खड़े थे लेकिन वही इंशान आज हमको धोखा दे दिये हमारी भावनाओं की कदर नहीं की तो दोस्तों इश्रे में आपको बहुत ज़्यादा बुरा लगता है जी है दोस्तों और आप इन्हीं शब चीज़ों को देखकर कभी कबार खुद ही खुद हो रोते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि आप बिलकुल भी निराश और बिलकुल भी मायूश मत होएगा कि दोस्तों किश्मत आपके शाथ है भगवान की शक्ती आपके शाथ है या दो दिर्दाओं का शिर्वाद आपके शाथ है जो कि आपको हमेशा नजर लगाए देते ही कि आप क्या कर रह हैं दोस्वं आप यकीन मानिए अब शिविक की जुनकाल में जो बड़ी घटना होने वाली है दोस्वं आप की जुनकाल में बिल्कुली खुशियां होंगी बश आपको अब इन लोगों से शावधन होना होगा कौशी कार्यों को करने होंगी कौशी बातों को ध्यान रखना ह होगा हलांकि दोस्वं आप किशी के ऊपर एशी नजर नहीं रखते हैं जिन से उनको हानी हो जाए जियां दोस्वं और इन्हीं शवी अच्छे शोभाव के गारण या दो दियुद्यूताओं के ऊपर बहुत ज्यादा परशन रहते हैं आप गलत भी करते हैं आप शेह भी रहता है इनका नजर आपके शाद हमेशा रहता है अगर आप कभी कवार गलतिशे कोई कारी कर देते हैं तो दोस्वं नमें आपको या शंकेत भी देते ही जिन बातों को आप कभी कवार नजर अन्दाज भी किये हैं जिनके कारण आपको मुश्यपतों का शामना करना पड़ा है इसलिए दोस्तों आपको अबश्य वह गलती नहीं करनी है जो आपने अंजाने में की है जी दोस्तों इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके जुनकाल में जो भी आने वाले शुमे की क्रियाएं होंगी जो भी आने वाले बात होंगे जिनको आपको धियान में रखना होगा उन शबी बातों के बारे में बात करने वाले हैं जियां दोस्वों, शर्व परतम दोस्वों आप शिवी को बतादे कि यश्य में आपके जुनकाल में बहुत यची योग का निर्मान होने वाले हैं, आपके जुनकाल में यह दो दिरताओं का शुरुबात साथ है तो आपको खौन से शावधानी रखनी है, तो दोस्वों दादे के शर्व परतम आख मुंद कर आप जिन पर भरुशा करते हैं, वो धोका देते हैं, तो दोस्वों आपको अपको अपने जुनकाल में बश इन बातों का ध्यान रखना है, कि जिन लोगों पर आपने बहुत ज़्यदा भरुशा किये हैं, उन पर आपको बिल्कुल जिन लोगों को पहचान कर, आपको इन शी रिस्ता बिल्कुल ही तोड़ देना है, जिया दोस्वों, अगर आप एशा करेंगी, तो दोस्वों आने वाले शर्व में आपकी जुनकाल में कोई भी गलती नहीं होगी, और दोस्वों यही लोग होते हैं, जो कि आपको कारी भी करवा देते हैं, कई बार आपको फाशाने की भी प्रयत्न करते हैं, जिन से आपका कारी भंग हो जाए, जिन से आपकी शमान में समाज में नाम खराब हो जाए, यह बहुत शारिशियों प्रयाज करते हैं, जिया दोस्वों, हलांकि कई बार इन्हों ने आपको जा हमारे ही करमों के लुशा how सम hè बोश्म को क्या करना है कि पहचान करना है कि कौनसे आप अपने हैं कौन से पराए दोस्व यह हो गया आगे हम आपको बता दे कि यह दो दियुदाओं का अशी मशिरबाद आप शिबी के जुनकाल में प्राप्त होने वाले हैं जिनके कारण दोस्व आपको हर छित्रों शे शफलता की प्राप्त होगी शबशे पहले दोस्व आप श नहीं थी दोस्व उनन शब हैं मन चाहिरजघार की प्राप्ती होने वाली है जए दोस्व और जो लोग पहले शीहरोजघार में कारणकरत हैं उफिस में आप को ये साथ जॉब करते हैं तो दोस्तों आपको बता दें कि आपकी जो भी शेलरी है उनमें बड़ोतरी हो शक्ती है आपके पज़णती हो शक्ती है और आपको जो शम्मान है आपको जो ऑफिस में दरजा है आपके जो कारेस्थान पर दरजा है उनमें दोस्तों बड़ोतरी ह और आपके शारे शीनियर आपका शमान भी करेंगे तो दोस्तों शमे आपके लिए बहुत ते महत्पुन आने वाले हैं. दोसों हम आप शुव को बतातें कि बिचले शुमेसी जो भी आपके कारियों में आपके यह जो कारियों बारे हैं उनमें नुक्षान मुश्वते उठाने पड़ रहे थे दोसों उसे शुटकारा मिल जाएगा और जो भी आपके वैपार के चत्र हैं वो दुगनी तेजी से तरक्य के और बढ़ते जाएगा यह दो दिवताओं का शिरबाद है इनके कारण आपके जुनकाल में जो शत्रु आपको परिशान कर रहा था जो आपको बदनाम करने की साजिशें रच रहा था दोसों वहाँ अब आपको प्रिशान नहीं कर पाएगा और जो आपको शाजिसें रच रहे थे उनमें वो खुद ही फशने वाले हैं जियां दोसों बश आप शुभी को बता दें कि पिछले केश में से ये लोग बहुत ही जुरदार कोशिश कर रहे थे आपको भशाने की आपको बदनाम करने की शमाज में आपके नाम केशे खराब हो ये शारे शनेंत यूए लोग दिन रात रस्ते रहते थे तो दोसों हमने आपको तो बता ही दिया कि इन लोगों शी अब आपको शावदन रहना है बस दोसों आपको क्या करना है कि जो भी आप कारी कर रहे हैं उन पर यकीन करके कि ये कारी हमारी सच्ची हैं दोसों एक बात बता दे कि कभी भी आप कोई दो नमर के काम को मत किजीगा दोसों ध्या कि आपको अपनान करना है अपने घर परवार में हमेशा मिल जुलकर आपको चलना है दो इंशे ये दो देवताओं का शिरबात अपके परवना रहेगा यह देवताओं इन बातों को आप ध्यान रख येगा और दोसुं इस रच रहे हैं वो कोधी उस शड्यंतर में फशने वाले हैं। जिया दोस्तों, आपको कौन शी बातों का ध्यान रखना है। जिया दोस्तों, जो भी लोग शरकारी पक्च में कारीरत हैं, उनको शरकार दोड़ा कोई लाब मिल सकता है। जिन से आपका शमे और आपके आर्थिस्तेदी बहुत ज़्यादा बहतर होगी। यह शमे और इस शमे कुछ जातक को शस्रुआल पक्च से धनलाब की शमानों बर रही है। शादे शाद दोस्तों यह शमे हैं, आपको पेशा कहीं अगर निवीश कर रहे हैं, तो दोस्तों अगर आप पेशा किशी को दे रहे, तो दोस्तों वहाँ पेशा आप बिल्कुल यह मत देजीगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप यह शमे पेशा देंगे, तो दोस दोसों यश्मे कुछ लोग रोते हैं और आपके शाथ ना टक करके आपशी पेशे लेते हैं लेकिन दोसों उसके मन में छल की भावना होती है और दोसों वह पेशी आपको देना नहीं चाहते हैं इसलिए दोसों जो विक्ति को आप देख रहे हैं कि ये शाहता की लायक है ये दोस्तों आपका जो पेशा है वो फंशक्ता है बस दोस्तों इस बात का ध्यान रखें तो आई दोस्तों आपको सबसे पहले बता दें कि जो दो देज़ताओं का शिरबाद है वो दोस्तों पहला देवी है धनकी देवी मातालक्षमी जिये धनकी देवी मातालक्षमी का आप शिबी के शात रहता है जिन दोस्तों आप जहां भी जाते हैं जो भी कारी करते हैं जिनमें भी पेशा लगाते ही अगर वह पेशा शही होता है तो दोस्तों धन की देवी मातालक्षमी आपके जनकाल में पेशों की बारिश करती है वह पेशा आपको दुगनी चोगनी त कि आपको कोनशी गलती नहीं करनी है दोसों पहला तो हमने आपको बता ही दिया कि उन लोगों वग Σात नहीं रहना है शाती शात दोसों आपको बता दि आपको अपनी जुनकाल में पेशों का विसे ध्यान रखना है, पेशे को दोस्तों कई ऐसे अस्तान पर खर्च मत केज़ेगा, जो कि आपके लिए उतना कारगर नहीं है जितना आप शूज रहे हैं, दोस्तों हमेशा पेशे का जो खर्चा है वो दोस्तों सई शमीपर ही किज़ेगा विर्थ के खर्चों में जो इंसान पड़ जाता है दोस्तों, उनके जिवनकाल से धनकी देवी माता लक्षमी डूष्ट हो जाती है तो दोस्तों, आपको बश इस बात क्या रखना है और धनकी देवी माता लक्षमी के शिवाश ये अब आने वाले शिव में खुशियां मिलने वाली है धन की अपार शंभावनाएं बन रही है जिन से आपको लाब मिले जिन से आपका आर्थिक जती आपके पेशों के जो शमश्या है वो खत्म हो जाएंगे जिन के कारण दोस्तों आप शिबी की जुनकाल में जो भी मुश्यवत है पेशों को लेकर जो भी शमश्या है जो भी घर में बधाएं उत्पन होती है पेशों को लेकर दोस्तों वो शारे बधाएं अब धिरे धिरे कत्म होने वाली है और घर परिवार का महौल अब बहुत ही शिकारत मुग होने वाले हैं, घर परिवार की लोग आपसी सयोग में रहने वाले हैं, और दोस्वों शाथ शाथ ध्यान तो किएगा, कि घर परिवार की शाथ रहकरी आप कार्यों के गेजिएगा, कि दोस्वों यश्मी आपके शाथ माता लक्षमी का अश्रबाद है, उनका नजर आपके परिवार पर हमेशा रहता है तो दोस्वों हमेशा आप अपने परिवार के शाथ मिल जूल कर चलिएगा बस आप इस बात का दनकेगा किशी के बातों में आकर आप अपने परिवार के खिलाब बिल्कुल भी मत जाईएगा कि दोस्तों लोग भले ही आपको कुछ गह दे लेकि दोस्तों घर परिवार की लोग ही आपके एशे हैं जो कि आपके शाथ दिल से देंगे आपकी भहनोई से देंगे कि दोस्तों वो लोग जानते हैं कि आप क्या चाहते हैं और कि आपके लिए जरूरी है और लोग दोसों मतलब उसे ही आपको याद कर रहे हैं बस इस बात के आप ध्यान रखिएगा और परिवार का शाथ आप पिल्कुल ही मत चुड़ीगा दोसों हमारा कहने का अर्थबश यही था शाथे साथ दोसों आप शिवी को बता दें कि दूसरा जो देवता है वह है दोसों देवों के देव महादेव का शिरवात पिछले पांच शालों से आप शिवी की जुनकाल में है पिछले पांच शालों से आपके घर परिवार पर इनका नजर है जिन के कारण दोसों आपको क बहुत शारेशे बधाएं आपकी जुनकाल में आई थी जिससे श्वेंग देवों की देव महादेव ने आपकी रक्षा किया है और दोस्तों बहुत शारी कारियों में आपको मदद भी की है जिन से आप बहुत शारेशे शपलताओं को भी हाशल किये हैं लेकिन दोस्तों पिछले कई श्वे में आपने बहुत शारेशे गलतियां भी कर दी है जिन के कारण है देवताप्षी रुष्ट भी हो गए थे लेकिन दोस्तों अब आपको कौन से बातों का ध्यान रखना है दोस्तों बश आपको अपने जुनकाल में अभी ही करना है कि श् पिश्ट देव हैं यह आपके धन के मालिक हैं यह आपके वैपार के मालिक हैं तो दोसों इन उपर आप बिल्लुकुल ही ध्यान दीजिएगा जीहां दोसों और शमी निकाल कर आप भगवान भुरेनात की पूजा रचना किजिएगा शिव वंदर में जाकर इनके लिए आप जल जरूर अरपित केजिएगा बेलपत्र और दूद भी आप इन्हें अरपित केजिएगा और दोसों बिदी बिदान के शाथ आप शमी निकाल कर भगवान भुरेनात की पूजा जरूर केजिएगा दोसों इंशे भगवान भुरेनात आप शे कभी भी रूश्ट नहीं हो दोस्तों हम आप शिवी को बदा दें कि यश्ट में ये जो दो देवदिताओं का शिरबाद है इनके कारण जो भी लोग प्राइवेट कमपनी में जाना चाह रहे थे तो दोस्तों आप शिवी को बदा दें कि वहाँ पर आपको शिफलता मिल सकती है हलांकि पिछली करिश में से आपको बार बार वहाँ पर शिफलता मिल रही थी आपका जो बीजा था आपका जो कारे था वो दोस्तों हमेशा शिफल चर रहा था लेकिन दोस्तों अब आपको श बिशेश किरपा बना रहेगा इनका बिशेश नजर बना रहेगा दोस्वों आप शिवी को बता दें कि माता लक्षमी शिर्फ आपके ही जुनकाल में एशा रहस खोलने वाले हैं जिन से आपको धन की शारी शमयशाएं खत्म होने वाली है दोस्वों आने वाले श्रम में आपके जुनकाल में हमेशा प्रेशन रहते हैं जी हां दोस्तों शाथ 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 दोस्तों आपको बता दें कि माता लक्षमी उनके जुनकाल में रुष्ट हो जाती है जो अपने घर में पती पतनी आपश में लड़ाई करते हैं और हमेशा पती अपने पतनी का अपमान कर देते ही तो दोस्तों एशी में मातालक्षमी उनके जूनकाल से रुष्ट हो जाती है तो दोस्तों आपको इस बात का ध्यान रखना है हमने आपको पहले ही बदाए है कि किशी भी नारी का आपको पनना नहीं करना है इनसे दोस्तों धनकी देवी मातालक्षमी हमेशा रुष् आपको शांत तरिकेशे करना है, अपने वानी पर आपको शनित रखना है, जे दोसों, और आपको हमेशा औरतों का शमान करना है, चाहे दोसों आप कहीं पर हो, घर में हो, कारेस्तल पर हो, कहीं पर जा रहे हो, बस आपको औरत का शमान करना है, दोसों इस बात का आप ध्यान कर भी आप औरत का प्मान मित कीजेगा इनसे मातालक्षमी रोश हो जाएंगी और दोस्वों कई बार मातालक्षमी भी आपके जुनकाल में औरत की रुप में आशकती है तो दोस्वों इस बात कर देंद किएगा अगर आप ये गलती आगे शे जाने जाने में करेंगे तो दोस्वों आपके जुनकाल के लिए बहुती बड़ा मुशिवत का ये कारण बनेगा तो दोस्वों इस बात का देंद रखें अगर आपको कोई औरत कोई इस तरी एशा हो जो जुरुत मंद हो जो आपसे सयुग मांग रही हो तो दोस्वों उनकाप जरूर ही सयुग कीज़ेगा कभी भी किसी औरत को ठगने की आप कोशिश भी भूल कर भी मत कीज़ेगा दोस्वों ये आपके जुनकाल में मातालक्षमी के परिक्षा हो शुकती है दोस्वों आपको अपने जुनकाल में एशी बातों का देनकना है इसे दोस्वों धन की दिवी मतालक्षमी बहुत ही ज़्यदा परशन होती है और धन में जो दिक्कत आती है धनाने में जो दिक्कत आती है जो पेशे की समयशाय बढ़ने लगती है दोस्वों इन्हें शभी के कारण होती है तो दोस्वों अगर आप इन बातों को ध्यान रखेंगे तो शारी ये बधाये खत्म हो जाएंगी रोज़गार की प्राप्ति होगी और पेशों की दिक्कत जो आपकी जुनकाल में चलती है वो जड़शे ही शमाप्त हो जाएंगी तो दोस्वों आपको क्या करना है कि औरत का शमान करना है जिहां दोस्वों तो दोस्वों इस बात का आपको विशेश ध्यान रखना है शातिशा दोस्वों हम आपको बिता दें कि महा देव आपशे कभी-कभी रूष हो जाते हैं दोसों आप लोग शोमवार के दिन अगर नौनवेज खाते हैं मांस मंदर्य का शेवन करते हैं तो दोसों इस्षे महा देव रूष हो जाते हैं आप इस बात का ध्यान रखें और दोसों अगर आप महादेव यानि शिविके मंदिर में कभी भी जाते हैं कभी भी उनके जुनकाल में आप हाजरी लगाते हैं तो दोस्तों वहाँ पर कोई भी खाली बेठा दिख जाए तो दोस्तों उन्हें आप परशाद को अवश्य खिलाईएगा दोस्तों इंशी आपके मन ही नहीं आपके हिर्दे भी शंतु चोते हैं इस ये महादेव आपके ज़्यादा आपके हिर्दे परशन होते हैं आपके इन्याद देकर वो बहुत ज़्यादा परशन होते हैं जे दोस्वों महादेव हमेशा आपके ही अंदर बेठा रहता है जे दोस्वों अगर आप उन्हें परशाद खिलाएंगे तो दोस्वों आपके मन आपके हिर्दे परशन होगी तो महादेव या आपशी परशन होगी बश आप इस बात का धिन रखें दोस्वों बात बहुत ज़्यादा मैधपून और बहुत ज़्यादा खाश है दोसरों अगर गर की शफाई कर्मी हो या फिर शफाई वाला हो या फिर कोई भी गरीब मजदूर हो जो दोस्तों इशाविक्ति है जो अपने डेली के कारेकर के पिशिक माता है और अपना जिवने यापन करता है उनको जो इंशान परिशान करता है उनके उपर महादेव का किरपा दिश्ट उत्पन होने लगती है और जो लोग मेहनत करते हैं मजदूरी करते हैं और अपने मेहनत से अपने जुनकाल में खाते हैं तो दोसों उनकी जुनकाल में महादेब की किरप्रदिश्टी हमेशा मिलती है उनको भले ही थोड़ा शाष शमय लगता है लेकिन दोसों उनको अपने जुनकाल में बड़े ही शुपलदाओं की प्राप्ति होती है जी है दोसों और वो जीवन भर अपने इस कारियों को लेकर बहुत इज़ादत प्रशना रहते हैं और कारी को करते करते अपने जुनकाल में बड़े-बड़े मुकाम को हसल करते हैं तो दोसों आपको बश इन ब भागेगा मत जी है दोस्तों इनसे भी महादेव बहुत ज़्यादा प्रिशान हो जाते हैं कि दोस्तों आज के जीवनकाल में आप देख रहे होंगे कि अगर कोई दूसरा व्यक्ति किसी तिसरे व्यक्ति को मार रहे हैं तो दोस्तों किसी व्यक्ति को कोई परभाव ही नहीं ह वो अपने कारशे जा रहे हैं दोस्वों ध्यान रखेगा कि अगर आप इशा करेंगे तो महादेब की नजर महादेब की किरपादिश्टी आपके शाथ है इन्हें नजरिंदाज करने से दोस्वों आपको दोश लगेगा इस बात का आप खास द्यान रखें महादेब चाहते हैं कि आप उन लोगों की मदद करें जो आपके शामने अत्याचार कर रहे हैं तभी तो आपके शामने वो किशी और के अत्याचार कर रहे हैं तो दोस्वों आपको बश भागना नहीं है बश आपको भगवान भुलनात आपके शाहते ये शमच कर आपको उनकी मदद करना है जितना आप से होशके दूसरों बश आपको नजर मोड कर नहीं भागना है जित दूसरों अगर कोई व्यक्ति किसी गरीब और मजदूर का मज़ाग उड़ाता है तो दोसरों उन्हें आपको शबग भी शिवखाना है कि ये बिलकुल ही गलत बात है या फिर जो आप से होशके आप है शी बातों का परयोग कर सकती हैं जो कि उनके शपोर्ट में हो उनकी शाहता के लिए हो और वो लोग उनकी जुह मजाक न उड़ाए तो दोसरों गर आप एशा करेंगे तो दोसरों आप महादेव की नजरों में हमेशा ही उच्च अस्थान की प्राप्ति करेंगे और महादेव हमेशा आपको शारी कारियों में शिफलदा दिलाएंगे जी हैं दोसरों शादिशा दोसरों हम आक्षिवी को बता दी कि जो लोग छोटे बच्चों पर बेवज़ा हाथ उटाते हैं, बेवज़ा ही छोटे बच्चों को प्रिशान करते रहते हैं, तो दूसरे जिवनकाल में महादेव कभी वे प्रशनर नहीं रहते हैं, जो लोग एशा कारी करते हैं, उनके जिवनकाल में महादेव हमेशा प्र तकलिब देना चाहते हैं जो लोग अपने जुनकाल में इशा कारी करते हैं। पर क्योंने कलत बात बोल देते हैं। अगला जो बात है दोसों है बेजवान जानवर और पशु को मारना पिटना। जे दोसों बहुत शारेशी लोग हैं कि बेजवान जानवरों को परिशान करते हैं। जे दोसों इशे शनिदेव का परकोप लगता है। जे हां दोसों आप शिवी को बता दें कि इन शे शनिदेव की जो बादाहे हैं वो वैक्ति की जुनकाल में आती है और बहुत शारे मुशिवत उनकी जुनकाल में चारों तरफशे घिर लगते हैं। जो लोग इन शबी बातों को लेकर शावधा नहीं रहते हैं। जो लोग इन शनिदेव की कभी किड़पाद इश्टी नहीं रहती है। दोस्तों आप शोभी को बता दें कि अब आपको प्रिजनकाल में अगर आप इशाग कर रहे हैं तो दोस्तों इन शोभी को आपको भूल कर भी छोड़ देना है दोस्वों अगला जो बात है वो बहुत ही शरल है दोस्वों ध्यान से सुनिएगा दोस्वों इन्षे आपको काफी धनलाब होगा हर छेतर में काफी तरकी आपको देखने को मिलेंगी दोस्वों आपको शौमवार की दिन दूद शौमवार की दिन कच्चे दूद में जल मिल कर शुवलिंग के उपर अर्पित करना है जे दोसों इस ये महादी बहुत ज्यादा प्रशन होते हैं और ये बात हमने आपको पहले भी बताए हैं जे दोसों आपको क्या करना है कि जो भी आपके जुनकाल में हो शके दोसों शुमवार के दिन आप गरीब लोगों की सहता जर इनसे जो व्यक्तिर जो चाह मंदिर में लेकर जाते हैं उनकी एक च्छा पूरी हो जाती है जिया दोसों तो अगर आप कभी मंदिर जाएं तो दोसों इस बात कित्या रखें कि वहाँ पर बेठे जो भी विखारी हैं जो भी लोग हैं उनको आप दान पुन जरूर कीजेग शाथे साथ दोसों आपको बता दें कि घर में माता लक्षमी का वास करने के लिए धनके वर्षा करते नेने के लिए घर हमेशा आपके घर में आते हैे दोसों इनके लिए आपको कौनशे बातों का द्यान रखना है कौन से कारें को गरना है दोस्तों आक्षिवी को बता दे कि आपको प्रतिति दिन शुभा जल्दी जगना है और जगते हुए ही शुरुदेव को जलर्पित करना है इसी दोस्तों जल्दी ही जो लोग नोक्री की चाहा रखना हैं, दोस्तों انको मंत्र, ओम, भूर, भुव, श्वाह, इस मंत्र का आपको जाप करना है, मन्षे 108 बार आपको जाप करना है और दोस्वं माता लक्ष्मी को अपने शारे दुख देउधाय चुनाने हैं, दोस्वं आपके शारे कष्ट आपके शारे अर्चने श्रमापत हो जाएंगी, तो दोस अच्छा दोस्तों फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए आप शुबी का धन्यवाद आप शुबी का दिन शुब हो मंगल मैं हो